दोस्तों आज मैं ये एक चोटी सी वीडियो लेकर आया हूँ आने वाले शाओमी आयोटी डिवाइसे के बारे में और दोस्तों शाओमी ने ये अनौन्स किया है कि 26 अगस्ट के दिन 12 बजे से शाओमी अपने स्मार्टर लिविंग 2020-22 इवेंट लांच करने वाला है जिसमें शाओमी के ओर से इस साल आने वाले लेटेस्ट आयोटी प्रोड़क्स लांच किये जाएंगे जिसमें पहला और कनफर्म प्रोड़क्ट है न्यू मी नोटबूक लैप्टॉप विद बैकलाइट कीबोर्ड जो की डेफिनेटली काफी ज्यादा पसंद किया जाने वाला है क न्यूंकि हमने पिछले साल मी नोटबूक की धमाकेदार सेल और जबरदस कस्टमर रिस्पॉंस देख लिया है और हाल ही में शाओमी इंडिया के चीफ बिजनेस ऑफिसर रगु रेडी ने इस आने वाले मी नोटबूक की कुछ पिक्स ट्विटर पर टीज गी है अब इसक जिसका मतलब साफ है कि 26 ओगस्ट के दिन हमें एक नया शाओमी मी टीवी अनाउंस या फिर लाउंच होता देखने को मिलने वाला है लेकिन ये अभी तक कन्फर्म नहीं है कि ये न्यू शाओमी मी टीवी कौन सा है और ये कब सेल पर आने वाला है काफी सारे स्पेकुलेश कि ये एक all together new smart TV series हो सकती है जो कि मी टीवी 6 का इंडियन वर्जन हो सकता है या फिर ये एक budget segment वाली TV series भी हो सकती है या फिर हमें दो अलग-अलग budget range वाली TV series भी देखने को मिल सकती है अब ये चाहें जो भी हो लेकिन एक बात तैय है कि आपको हमारे चैनल पर इन आने वाल एक लाइक करना ना भूले थैंक यू